नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पारा शिक्षकों को आकलन परीक्षा देना ही पड़ेगा। पारा शिक्षकों के लिए आकलन परीक्षा अगले माह होगी। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने इसकी तैयारी करने के निर्देश स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग को दिए हैं। इस आकलन में सभी जिला में पारा शिक्षकों के प्रमाण पत्रों की जांच चल रही है। यह परीक्षा Jharkhand एकेडमिक काउंसिल द्वारा ली जाएगी। हाल ही में लागू सहायक अध्यापक सेवा शर्त नियमावली के तहत इस परीक्षा में शामिल होना सभी पारा शिक्षकों के लिए अनिवार्य होगा। बता दें, यदि कोई पारा शिक्षक इसमें शामिल नहीं होता है तो यह मान लिया जाएगा कि वह इस परीक्षा में शामिल होने के लिए एक अवसर का उपयोग कर लिया है। इस परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए पारा शिक्षकों को अधिकतम चार अवसर प्राप्त होने हैं। बता दें कि विभाग द्वारा परीक्षा का पैटर्न तैयार कर लिया गया है। यह परीक्षा Jharkhand बोर्ड की परीक्षाएं लेने वाली इकाई Jharkhand एकेडमिक काउंसिल द्वारा ली जाएगी। सेहतमंद रहने के लिए साइकिल का करें उपयोग। आज तीन जून को विश्व साइकिल दिवस है। हर साल इसे तीन जून को मनाते हैं। यह दिन सभी के लिए बहुत ही खास होता है क्योंकि अपने जीवन की पहली यात्रा की शुरुआत हम साइकिल से ही करते हैं। साथ ही इसे चलाना हमारी सेहत के लिए भी बहुत फायदेमंद है। वही प्रदूषण मुक्त भी रहती है। बता दें, इसकी उपयोगिता लोगों को बताने के लिए तीन जून 2018 में संयुक्त राष्ट्र महासभा की ओर से न्यूयॉर्क में पहली बार विश्व साइकिल दिवस मनाया गया था। इसके बाद से अब हर साल तीन जून को विश्व साइकिल दिवस मनाया जाता है। Jharkhand में जाति आय प्रमाण पत्र बनवाना होगा आसान। Jharkhand की पीडीएस यानी जन वितरण प्रणाली दुकानों से अब राशन लेने के साथ साथ लोग जाति आय प्रमाण पत्र भी बनवा सकेंगे। राशन दुकानों में प्रज्ञा केंद्र की सुविधा लोगों को मिलेगी। Jharkhand पंचायत चुनाव को लेकर पहले इस पर रोक लगा दी गई थी, अब रास्ता साफ हो गया है। राज्य सरकार ने पहले चरण में दस हजार जन वितरण प्रणाली की दुकानों में यह सुविधा शुरू करने की योजना बनाई है। बता दें, पीडीएस की दुकानों में प्रज्ञा केंद्र की सुविधा उपलब्ध कराने का रास्ता साफ हो गया है। महागठबंधन प्रत्याशी व बंधु तिर्की के पुत्री ने किया नामांकन। रांची के मांडर विधानसभा उपचुनाव के लिए महागठबंधन की प्रत्याशी शिल्पी नेहा तिर्की ने रांची समाहरणालय पहुंचकर नामांकन दाखिल किया है। कांग्रेस ने इन्हें महागठबंधन प्रत्याशी के रूप में उतारा है। बता दें, ये Jharkhand के पूर्व मंत्री व मांडर से विधायक रहे बंधु तिर्की की पुत्री है। नामांकन के वक्त सीएम हेमंत सोरेन, कांग्रेस प्रभारी अविनाश पांडे, मंत्री रामेश्वर उरांव, बन्ना गुप्ता, बादल पत्रलेख समेत अन्य मौजूद थे।
Jharkhand में पाँच दिनों तक गहरा सकता है बिजली संकट। तेनुघाट थर्मल पावर स्टेशन की एक यूनिट 2 जून सुबह चार बजे से बंद हो गई है। अगले पाँच दिनों तक यूनिट नंबर एक का मेंटेनेंस किया जाएगा। इस दौरान केवल यूनिट नंबर दो चालू रहेगी। जानकारी दी गई है कि पाँच दिनों तक राज्य में औसतन 150 मेगावाट बिजली कम मिलेगी। इससे राज्य में एक बार फिर बिजली संकट गहराने की आशंका है। बताया जा रहा है कि यूनिट नंबर एक की जनरेटिंग मशीन में तकनीकी खामी आ गई है, इस कारण इसे बंद किया गया है। Jharkhand के सरकारी स्कूलों के बच्चों को हफ्ते में मिलेंगे पाँच दिन अंडा। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को अब मिड डे मील में पाँच दिन अंडा मिलेगा। पहले सप्ताह में दो दिन दिया जाता था। Jharkhand मध्याह्न भोजन प्राधिकरण ने इस प्रस्ताव को शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो को स्वीकृति के लिए भेजा था, जिससे उन्होंने मुहर लगा दी है। अब इस प्रस्ताव को कैबिनेट की सहमति के लिए भेजा जाएगा। इस योजना के लागू होने पर 400 करोड़ से अधिक के खर्च होगा। बता दें, जून के अंत तक इसकी प्रक्रिया पूरी हो जाने की संभावना है। मध्याह्न भोजन के लिए 60 फीसदी राशि केंद्र सरकार व 40 फीसदी राशि राज्य सरकार देती है। Jharkhand में आयुष्मान भारत योजना तहत फर्जी मरीजों का किया जा रहा इलाज। Jharkhand में आयुष्मान भारत योजना के तहत फर्जी मरीजों का इलाज होने लगा है। मामला यह है कि जेपी अस्पताल एंड रिसर्च सेंटर में एक जांच हुआ, जिसमें यह खुलासा हुआ है कि आयुष्मान योजना के पोर्टल में जिन छत्तीस मरीजों का नाम दर्ज है, उनमें से एक भी मरीज अस्पताल में नहीं मिला। इसके अलावा पैसा कमाने के लिए अस्पताल द्वारा पैकेजों में ही हेर फेर करने का मामला पकड़ में आया है। जांच के बाद फ्रॉड डिटेक्शन यूनिट ने सरकार से अस्पताल पर कार्रवाई की अनुशंसा की है। साथ ही अस्पताल की संबद्धता समाप्त करने की बात कही गई है। खेलो इंडिया यूथ गेम के लिए लोहरदगा की पूनम का चयन। लोहरदगा की होनहार फुटबॉलर पूनम लकड़ा का चयन खेलो इंडिया यूथ गेम के लिए हुआ है। पूनम लकड़ा लोहरदगा के हेसल मंगन टोली निवासी सुकरू उरांव की पुत्री है। खेलो इंडिया यूथ गेम में पूनम अंडर सत्रह Jharkhand टीम का प्रतिनिधित्व करेगी। हरियाणा में 6 जून से 11 जून 2022 तक इस गेम का आयोजन हो रहा है। बता दें, इससे पूर्व भी पूनम लाकड़ा अंडर 14 और अंडर 17 में Jharkhand टीम का प्रतिनिधित्व कर चुकी है। हेमंत सोरेन की सीबीआई जांच, आज कोर्ट सुनाएगा अपना फैसला। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के लिए आज बेहद ही अहम दिन है। हेमंत और उसके भाई बसंत सोरेन के करीबियों द्वारा सेल कंपनियों में निवेश की सीबीआई जांच की मांग को लेकर दाखिल याचिका की वैधता पर Jharkhand हाईकोर्ट शुक्रवार को अपना फैसला सुनाने जा रहा है। यह मामला उच्च न्यायालय के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत में सुनवाई के लिए सूचीबद्ध है। राज्य सरकार प्रार्थी शिवशंकर शर्मा, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और ईडी इस मामले में पक्षकार हैं। सभी पक्षों की बहस पूरी हो जाने के बाद बुधवार को अदालत ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था। आदिवासियों की जमीन खरीद फरोख्त पर रोक लगाने वाले कानूनों को रद्द करने की मांग। Jharkhand में आदिवासियों की जमीन की खरीद फरोख्त पर रोक लगाने वाले कानून छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट 1908 और संथाल परगना टेनेंसी एक्ट उन्नीस सौ उनचास वैधानिकता को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई है। Jharkhand रांची की रहने वाले श्याम प्रसाद सिन्हा ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल कर दोनों कानूनों को रद्द करने की मांग की है। दाखिल याचिका में कहा गया है कि सीएनटी कानून ब्रिटिश सरकार द्वारा आदिवासियों और अन्य पिछड़ी जातियों की जमीन के संरक्षण के लिए 1908 में लाया गया था और इसी तहत एसपीटी कानून उन्नीस सौ उनचास में लाया गया था। कानून आदिवासियों की जमीन की खरीद फरोख्त पर रोक लगाता है। धन्यवाद।